आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर हर मनुस को जीवन में अनेक परिष्थितियों का सामना करना पड़ता ही है और आज के समय में तो परिष्थितियों से अनेक मनुस गिरते जा रहे हैं के वल्वे आत्माएं जो अभी अभी परंधान से आई हैं जिनका एक जनम है या अदिक से अदिक दो वो थोड़े बहुत सुखी हैं लेकिन क्योंकि वो कमजोर आत्माएं होती हैं इसलिए छोटी परिष्थितियों आने पर भी वो गवरा जाते हैं लेकिन हमें याद रखना है जो मनुस महान बने हैं वो अनेक परिष्थितियों को पार करके ही महान बने हैं जिसको महान बनना है जिसको मूर्थी बनना है उसको हतोड़े तो खाने ही पड़ते हैं हम अपने को बहुत सक्ति साली बनाएं हमारी नेचर जितनी लाइट होगी उतने ही हम माइट फुल बनेंगे क्योंकि लाइट होने से संकल सक्ति वेश नहीं होती हमारी संकल को की स्पीड फास नहीं होती और परिणाम तै हमारी अंत्रिक शक्तियां बढ़ती जाती हैं हमें शक्ति सालीब बनना है साथ साथ निर्व है भी और साथ साथ बे फिकर बादसा भी हर चीज की फिकर नहीं जा कुछ हो रहा है ठीक है साथ में हम सब ब्राह्मन कुल भुसनों को तो बहुत बड़ी चापती हुई है बहुत बड़ी awareness मेली हुई है कि स्वयम भगवान हमारा साथ ही है जैसे कि वो हमारा बोडिगार्ड है, हमारी चत्र छाया है, हर परिस्तिती में हमें मदद कर रहा है, उसका ज्यान भी हमारे साथ है. सोचो, जिने भगवान ही मदद करता हो, वो कितने निश्चिंत होंगे, जिनका डायरक्ट होट लाइन का कनेक्शन हो भगवान से, वो कितने निश्चिंत होंगे, तो अपनी नेचर को हम बहुत सकती साली बनाए, लाइट बनाएं, और इसके लिए जरूरी है कि हम सदा ज्ञान की इस्मर्ती में रहें, अगर हमें यही इस्मर्ती रहें, कि स्वयम भगवान ने कहा है, तुम बेफिक्र बादसा बन कर रहो, मेरे को तेरे में बदल दो, देकर फकुर ले लो, तुम निश्यंत जीवन जीओ, भगवान सामने खड़ा होकर कहता है, अगर केवल य इस्मर्ती ही रहें, तो हम समझ सकते हैं, हमारी मन की स्थिती कितनी पावर्फुल रहेगी, तो हम घबराएं नहीं, तो छोटी बातों में अटके नहीं, साथ में ये भी याद रखें, लेकिर दो चीजों को वेकुल बैलेंस में रख दें, ये कलिव कांत है, यहां सभी को अपने हिसाब किताब भी पूरे करने हैं, यहां सच्चे नाते नहीं हैं, यहां अपनों से ज़्याद अकस्त है, यहां धोका बहुत है, ये कलिव कांत, दूसरी और हम संगम युग पर, भगवान हमारा साथी, स्रेश ज्यान हमारा स्रंगार, स्रेश ज्यान की हमें मिली है और परमातम ज्यान से और योग से हमें माइट भी मिल गई है, दोनों को याद रखेंगे, बहुत अच्छा नुपव रहेगा, तो हम अपनी नेचर को सकती जाली बनाएं, और इसके लिए तीसरी बात याद रखेंगे, स्रेश्ट स्वमान, मैं विजय रतन हूँ, मेर विजय कलक कलक हुई है, मुझे कोई हरा ही नहीं सकता, इसने हजारों लाखों बार विजय प्रात की हूँ, उसके लिए विजय प्रात करना तो चुटकी का काम होगा, साथ-साथ, मैं मास्टर सर्व शक्तिवान हूँ, इस्वरिय शक्तियों से संपन्न हूँ, ये दोनों इ हमारी शक्तियों को बढ़ाती चलती हैं, हम ये भी याद रखें, बहुत सुन्दरी स्मर्ती मेरे पास पवितर्ता का बल है, पवितर्ता के बल के समख्ष परिस्तितियां ठेरेंगी नहीं, हम इन तीनों स्वमान को याद रखें, पवितर्ता का सूरिय, मास्टर सर्व शक् आध शारी दिन इन तेनों की स्मर्ती के द्वारा हम स्वैम को बहुत शक्ति शाली बना कर रखेंगे और साथ साथ याद करेंगे परमधाम से सर वस्वक्तिवान की शक्तियां मुझमें समा रही है विज्वालाइज करें गंटे में एक दो बार करने से ही हम बहुत सब्सक्राइब ओ सब्सक्राइब